आप सभी को वसंत पंचमी की हार्दिक शुभकामनाएं। प्यारे विद्यार्थियों और समस्त देशवासियों, आप सभी को magnet brains Hindi medium की ओर से वसंत पंचमी के पावन पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। प्रिय विद्यार्थियों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि वसंत पंचमी को मां saraswati की पूजा की जाती है, आराधना की जाती है और साथ ही साथ ये भी निश्चित किया जाता है, ये दृढ़ संकल्प भी किया जाता है कि हम सदा सद्मार्ग पर चलेंगे और विद्या अर्जन करके एक सुसभ्य नागरिक बनकर अपने देश का नाम गौरव करेंगे, गौरवान्वित करेंगे और ना केवल हमारे भारत देश में ही बल्कि संपूर्ण दुनिया में हमारे नाम को रोशन करके सभी का, माता पिता, गुरुजनों और सभी का नाम रोशन करेंगे। तो आइए इस वीडियो में हम देखते हैं कि मां saraswati की पूजा किस तरह से की जाती है और वसंत पंचमी का त्योहार कब मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है। क्या वसंत पंचमी का त्योहार सिर्फ हमारे भारतवर्ष में ही मनाया जाता है या फिर अन्य देशों में भी मनाया जाता है? क्या वसंत पंचमी का त्योहार मां saraswati की आराधना करने के लिए मनाया जाता है या सद्मार्ग पर चलने के लिए मनाया जाता है? बिल्कुल, आप सभी के जो भी प्रश्न मस्तिष्क में उपज रहे होंगे सभी का उत्तर दूंगी मैं आज। तो बने रहना मेरे साथ इस वीडियो में मां saraswati की पूजा करने। आइए चलते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि हम सबको पता है कि कैसी मान्यता है, कौन से महीने में यह त्योहार मनाया जाता है। जैसे कि आप जानते हैं कि वसंत ऋतु का आगमन होते ही प्रकृति मानो दुल्हन सी सज जाती है। चारों तरफ रंग बिरंगे फूल, सुगंधित हवाएं चलने लगती हैं, पशु पक्षी, सभी जीव जंतु और मनुष्य भी अपने आप को प्रसन्नचित्त का अनुभव करता है। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ऐसी मान्यता है कि वसंत पंचमी के दिन से ही देवी माँ का जन्म हुआ था। माँ saraswati का जन्म कब हुआ था? वसंत पंचमी के दिन। तो इसी दिवस से वसंत पंचमी का त्योहार मनाया जाता है। वसंत पंचमी एक ऐसा त्योहार है जो कि वसंत ऋतु के आगमन के लिए प्रारंभिक तैयारी को चिन्हित करता है। इसका तात्पर्य क्या हुआ कि वसंत पंचमी का जो पर्व है वसंत ऋतु के आगमन और उल्लास का दिवस होता है। वसंत ऋतु का आगमन है, वसंत ऋतु ऋतुओं का राजा, यस, ऋतु राज जिसको कहा जाता है। तो मैं बस आपसे यही कहूंगी कि वसंत पंचमी को हृदय में बसाकर, मां saraswati को अपने हृदय में बसाकर ध्यान केंद्रित करके अपना अध्ययन कीजिए, पढ़ाई कीजिए, सद्मार्ग करिए और सद्मार्ग पे चलकर अपने दृढ़ निश्चय करके अपनी मंजिल तक पहुंचिए। अब यहां पर लिखा है कि वसंत पंचमी क्यों मनाई जाती है, बताइए।
हम एक ऐसे देश के निवासी हैं जहां पर धार्मिक मान्यताओं का बोलबाला है। देखिए, धार्मिक त्योहार हैं, राष्ट्रीय त्योहार हैं और इस तरह के त्योहार हैं जहां हम सब, चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, सभी धर्मों के लोग आपस में मिलकर त्योहार मनाते हैं जो कि राष्ट्रीय त्योहार कहलाते हैं। इन्हीं में एक त्योहार वसंत पंचमी भी है, क्योंकि विद्या की देवी माँ saraswati है। और यही कारण है कि जहां एक तरफ अन्य देशों की संस्कृतियां लुप्त होती जा रही हैं, वहीं हमारी भारतीय संस्कृति आज भी बरकरार है। हम सब जानते हैं कि माँ saraswati विद्या की देवी हैं और ना केवल भारत में ही माँ saraswati जी की पूजा या अर्चना की जाती है, अपितु अभी तो आपने समाचारों में देखा होगा, न्यूज़पेपर्स में पढ़ा होगा, टेलीविजन्स पर देखा होगा कि अमेरिका जैसे जो विकसित देश हैं उसमें भी विद्यालयों में या शिक्षा संस्थानों में माँ देवी saraswati की प्रतिमाएं स्थापित की जा रही हैं ताकि मन एकाग्रचित रहे, मस्तिष्क अपने बहुत अच्छे से सोच विचार करे, ताकि हम सभी एक सभ्यता की ओर आगे बढ़ सकें। यही सिखाता है हमें वसंत पंचमी का त्योहार। साथ ही साथ भारत एक धार्मिक देश है। जैसा अभी मैंने कहा कि कुछ धार्मिक त्योहार हैं जैसे ईद, दिवाली, होली, ये सब धार्मिक त्योहारों के अंतर्गत आते हैं। ये सब धर्म अपने हिसाब से मनाते हैं, लेकिन यहाँ भी धार्मिक त्योहारों में भी हम सभी के बीच में आपसी एकता देखी जाती है। यदि हम राष्ट्रीय त्योहारों की बात करें तो गांधी जयंती, 15 अगस्त या स्वतंत्रता दिवस, 26 जनवरी या गणतंत्र दिवस, ये सब हम सब एक साथ मिलकर मनाते हैं। तो माँ saraswati आप सभी को सद्बुद्धि प्रदान करेंगी। यहाँ पर इस वसंत पंचमी को आप संकल्प करेंगे, आप वचन देंगे कि आप अपनी परीक्षाओं की तैयारी और अपने जीवन के प्रति लक्ष्य की तैयारी को नियमित रूप से करेंगे, अपने ध्यान केंद्रण के साथ करेंगे। भारत एक धार्मिक देश है और अलग-अलग धर्मों की विभिन्न मान्यताओं के कारण भारत में कई त्योहार मनाए जाते हैं। लेकिन सबसे बड़ी खुशी की बात यह है कि कई त्योहार अलग-अलग त्योहारों या अलग-अलग धर्मों से जुड़े होने के बावजूद भी पूरा देश इन त्योहारों को मिलकर मनाता है। शायद यही कारण है कि विदेशी लोग भी हमारे साथ मिलकर रहने की सभ्यता से काफी प्रभावित हैं और ना केवल हमारी भारतीय संस्कृति का भारत में ही बोलबाला है, अपितु दूर विदेशों तक, सात समुंदर पार तक भी हमारी संस्कृति को लोग अपना रहे हैं। तो आइए हम सब मिलकर ये प्रण करते हैं, ये संकल्प करते हैं कि माँ saraswati की आराधना करते हुए हम सत्कर्म करेंगे, सद्व्यवहार अपनाएंगे, सद्मार्ग पर चलेंगे और सुसभ्य नागरिक बनकर हमारा, हमारे परिवार का, हमारे देश का नाम सारी दुनिया में रोशन करेंगे। आप सभी को वसंत पंचमी के पावन पर्व की पुनः हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।